20 नवंबर की शाम पाँच बजकर उनतालीस मिनट को कुंभ राशि को लगेगा बड़ा झटका। देर मत करो, जल्द देखो। ज्योतिष के जानकारों के अनुसार लगातार ग्रह नक्षत्रों की स्थिति में परिवर्तन होने की वजह से आकाश मंडल में कई शुभ योग और अशुभ योग का निर्माण होता है, जिसका सभी बारह राशियों पर कुछ ना कुछ प्रभाव अवश्य पड़ता है। यदि ग्रह नक्षत्रों की दशा राशि में ठीक है तो इसकी वजह से जीवन में अच्छे नतीजे मिलते हैं, परंतु इनकी स्थिति ठीक ना होने के कारण बहुत सी विपरीत परिस्थितियों से गुजरना पड़ता है। ज्योतिष गणना के अनुसार आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने वाले हैं। 20 नवंबर की शाम पांच बजकर उनतालीस मिनट को कुंभ राशि को बड़ा झटका लग सकता है। कुछ फायदेमंद बातें खुशी देंगे तो कुछ नुकसानदायक बातें दुखी करेंगे। आपके मन में बहुत सारी बातें एक साथ चलेगी, जिसकी वजह से मानसिक तनाव अधिक रहेगा। नौकरी के क्षेत्र में भागदौड़ अधिक होने के कारण शारीरिक थकान और कमजोरी महसूस हो सकती है। आप अपने पारिवारिक मामलों पर ध्यान दीजिए। खानपान पर संयम बरतने की आवश्यकता है। पैसों का लेन देन ना करें तो ही बेहतर होगा, अन्यथा धन हानि होने के संकेत मिल रहे हैं। शादीशुदा जीवन अच्छा रहेगा। जीवन साथी का हर कदम पर सहयोग मिलेगा। सामाजिक क्षेत्र में आप अपना अलग स्थान बनाने में सफल हो सकते हैं। व्यापार में उतार चढ़ाव आ सकता है। दोस्तों, ऐसे ही महत्वपूर्ण बातें आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को अभी लाइक करें और भोलेनाथ जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय भोलेनाथ जी लिखना ना भूले। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं किस तरह की परेशानियां आपको परेशान कर सकती है उसके बारे में। आज आपको आपकी व्यावहारिकता और सावधानी से सफलता मिल सकती है। आज जो भी काम करें वह मन लगाकर करें। जीवन में अपने लक्ष्यों को पूरा करने के लिए दिल से प्रयास करना आज आपके लिए लाभदायक होगा। अपने प्रयासों में किसी प्रकार की कोई कमी ना छोड़े। कुछ घटनाएं समय के साथ घटती हैं, उन पर आपका कोई जोर नहीं होगा, इसलिए उनका विरोध ना करें। आज पैसों से जुड़ी किसी समस्या को सुलझने में कोई व्यक्ति आपकी मदद कर सकता है। सामूहिक रूप से किए गए कार्यों में आज आपको सफलता मिलेगी। आज आपके मित्र और आपके सामाजिक संपर्क आपकी मदद कर सकते हैं। उनसे मदद लेने में किसी भी प्रकार का कोई संकोच ना करे। आज प्रेमी और अपने जीवन साथी से अधिक अपेक्षा करना गलत होगा। ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में बात करें तो आप जितना अधिक मेहनत करेंगे उतना ही आपका भविष्य उज्जवल होगा। आज आपके कुछ नए मित्र भी बन सकते हैं। आपके पिछले कुछ पुराने संबंध भी आज आपके सामने आ सकते हैं। आज आपको अपने कार्यों में अपने मित्रों की मदद मिल सकती है। कुछ अच्छी उपलब्धियां या अच्छे अवसर आज आपको मिल सकते हैं। इसके बारे में आपको किसी अच्छे जानकार से सलाह लेनी चाहिए।
आज आपको अपनी कोई पुरानी खोई हुई वस्तु मिल सकती है। नए लोगों के साथ मेलजोल बढ़ाने से आज आपको फायदा ही फायदा होगा। आज बच्चों की ओर से कोई अच्छा समाचार सुनने को मिल सकता है। आपका वैवाहिक जीवन आज और अधिक मधुर होगा और अपने जीवन साथी से आपको पूर्ण सहयोग भी मिलेगा। दोस्तों, अगर हम धन राशिफल की बात करें तो आज आप खुशियों की तलाश में हैं और किसी गुण ज्ञान से आपको प्रसन्नता मिलेगी। पिता या अधिकारी आज आपकी मदद कर सकते हैं या उन्हें आपकी सहायता की जरूरत पड़ेगी। धन या लेन देन में नुकसान आपके रोजाना के कार्यों को प्रभावित कर सकते हैं। आज आप भीड़ में भी अलग है। दूसरों को सुनना न केवल आपको बल्कि दूसरों को भी बेहतर महसूस करता है। खुद को प्रेरित करें और इस चरण का मजा ले। अपनी आंखें और कान हमेशा खुले रखें। यह नई शुरुआत करने का अवसर है। याद रखें, अगर शुरुआत अच्छी हो तो समझे कि आधा काम पूरा हो गया। दोस्तों, अगर हम करियर राशिफल की बात करें तो आज आपको कोई बढ़िया विचार सूझ सकता है जो कि भविष्य में आपको धन लाभ दिलाएगा। अपने विचारों में रचनात्मकता लाएं और न जाने आपका कौन सा विचार आपके काम आ जाए। सोच समझकर ही कोई योजना बनाएं और उस पर आज ही काम करना शुरू कर दे। इससे लंबे समय तक आपको लाभ मिलता ही रहेगा। दोस्तों, अगर हम लव राशिफल की बात करें तो आज लंबी दूरी की यात्रा पर जाएं और लोगों से मिलें। इससे आपको खुशी और शांति प्राप्ति होगी। मोहब्बत के हिसाब से आज का दिन बेहतरीन तो नहीं है, लेकिन किसी का साथ इसे अच्छा बना देगा। अपने पति या फिर पत्नी के लिए कुछ स्पेशल करें। नई शुरुआत के लिए आज का समय बेहतरीन है। आपके प्यार और रिलेशनशिप में फ्रेशनेस है जो आपको अपनी चाहत के और भी करीब ले जाएगी और आपका प्यार अटूट बनेगा। रिश्ते में आगे बढ़ने से पहले जांच ले कि क्या यह केवल आकर्षण है या आप सच्चे दिल से अपने साथी को चाहते हैं। इसके बाद ही आगे बढ़े। दोस्तों, आखिर में बात करते हैं स्वास्थ्य राशिफल के बारे में। आज आप सकारात्मकता पर ध्यान केंद्रित करने की वजह से लाभ उठाएंगे। ध्यान रहे कि जो छवि हम अपने दिमाग में बनाते हैं उसका हमारी सेहत पर बहुत असर पड़ता है, इसलिए सकारात्मक सोच अपनाएं ताकि लाभदायक फल मिले। तो दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं, जानिए कौन से भगवान की कितनी परिक्रमा करनी चाहिए। गलत परिक्रमा करने पर हमेशा होता है अशुभ। पूजा करते समय भगवान की परिक्रमा जरूर की जाती है। परिक्रमा पूजा का ही एक भाग होता है। भगवान की मूर्ति के अलावा कई लोग मंदिर व पवित्र पेड़ों की परिक्रमा भी करते हैं। शास्त्रों में परिक्रमा के संबंध में कुछ नियम बताए गए हैं और शास्त्रों के अनुसार सभी देवी देवताओं की परिक्रमा की संख्या अलग-अलग होती है। पंडितों के अनुसार सूर्यदेव की पूजा करने के बाद इनकी परिक्रमा जरूर करनी चाहिए और इनकी परिक्रमा करने की संख्या सात होती है। श्री गणेश जी की परिक्रमा की संख्या शास्त्रों में तीन बताई गई है। भगवान श्री विष्णु और उनके सभी अवतारों की चार बार परिक्रमा करनी चाहिए, जबकि देवी दुर्गा सहित सभी देवियों की परिक्रमा की संख्या एक होती है।
हनुमान जी की तीन और शिवलिंग की आधी परिक्रमा करनी होगी। शिव जी की परिक्रमा करते हुए शिवलिंग की जलधारी को लांघना नहीं चाहिए। जलधारी तक पहुंचकर परिक्रमा पूर्ण होती है, जिसके कारण शिवलिंग की परिक्रमा आदि मानी जाती है। इस तरह से करें परिक्रमा। जब भी परिक्रमा करें तो दिशा का ध्यान रखें और गलत दिशा से परिक्रमा शुरू ना करें। ऐसा करने से परिक्रमा करने का फल नहीं मिल पाता है। शास्त्रों के अनुसार परिक्रमा करते समय आपकी दिशा सही होनी चाहिए। दाहिने यानी कि सीधे हाथ की ओर से परिक्रमा को शुरू किया जाता है। दाहिने का अर्थ दक्षिण होता है और इस वजह से परिक्रमा को प्रदक्षिणा भी कहा जाता है। अगर प्रतिमा के आसपास परिक्रमा करने का स्थान नहीं है तो एक ही जगह पर गोल घूमकर भी परिक्रमा की जा सकती है। आप सोच रहे होंगे कि परिक्रमा करने से क्या लाभ मिलता है। दरअसल जब हम परिक्रमा करते हैं तो हमारा शरीर सकारात्मक ऊर्जा ग्रहण कर लेता है और मन को शांति मिलती है, नकारात्मकता एकदम दूर हो जाती है। इस मंत्र का करें जाप। परिक्रमा शुरू करने से पहले आप दीपक जरूर जलाएं। दीपक जलाने के बाद ही अपनी परिक्रमा शुरू कर दें। वही परिक्रमा करते हुए नीचे बताए गए मंत्र का जाप भी जरूर करें। इस मंत्र का जाप करने से परिक्रमा सफल हो जाती है। यानी कानी च पापानि जन्मांतरण कृतानि च तानि सर्वाणि नश्च्युत प्रदक्षिणे पदे पदे। इस मंत्र का अर्थ इस प्रकार है, जाने अनजाने में किए गए और पूर्व जन्म के भी सारे पाप प्रदक्षिणा के साथ साथ नष्ट हो जाए। भगवान मुझे अच्छी बुद्धि प्रदान करे। तो दोस्तों यह थी भगवान के अनुसार कितनी परिक्रमा करनी चाहिए उसके बारे में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल Trending Rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।